YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आगे बढ़ेंगे। चंबा में जिला प्रशासन और बिजली कर्मियों की लापरवाही का खामियाजा अंडर 16 नेशनल क्रिकेट खेल चुके अजय को भुगतना पड़ा। जी हां, अंडर 16 के खिलाड़ी अजय मीडिया से रूबरू हुए और प्रशासन पर लापरवाह होने का आरोप लगाया। दरअसल अजय प्रशासन की लापरवाही के चलते हाईटेंशन तारों की चपेट में आ गए थे, जिससे वे अपाहिज हो गए। इस पूरे घटनाक्रम पर बोलते हुए अजय ने कहा कि अगर उस समय तत्कालीन डीसी सुदेश कुमार मोक्टा ने गरीब परिवार की बात सुनी होती तो वे 11000 वोल्ट के करंट लगने से अपाहिज न होते। उन्होंने बताया कि उनके पिता रेहड़ी लगाने का काम करते थे। जिलाधीश के निर्देश के बाद रेहड़ी ऐसी जगह लगाने को मजबूर किया गया जहां हमेशा बारिश का पानी गिरता था और पानी की समस्या को लेकर वे कई बार प्रशासन से गुहार लगा चुके थे, लेकिन प्रशासन की ओर से कुछ नहीं किया गया। और जब उन्होंने समस्या से निपटने के लिए खुद प्रयास किया तो वे हाईटेंशन तारों की चपेट में आ गया। फिलहाल उन्होंने अपने साथ हुई इस हादसे को लेकर प्रशासन से इंसाफ की गुहार लगाई है ताकि सरकार और प्रशासन की ओर से उनकी आर्थिक मदद की जाए। तो आपको बता दें कि जो अजय है वो अंडर 16 नेशनल खिलाड़ी है क्रिकेट का, अंडर 16 खेल चुका है और एक अजय की माने तो एक बड़े गरीब परिवार से आता है। उसके जो पिता हैं वो रेहड़ी लगाने का काम करते हैं, लेकिन कोर्ट के आदेशों के अनुसार उस जगह रेहड़ी लगाने को कहा गया जहां लगातार बरसात का पानी गिरता था और प्रशासन को कई बार कहा गया, लेकिन प्रशासन ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया।
Under sixteen national cricket player भी हूँ और सर मैं अंडर नाइनटीन की फुल तैयारी कर रहा था, सीनियर की भी फुल तैयारी कर रहा था। सर सर मेरे रेडी थी वहाँ पर, छत पर पानी बनाने गया था, वहाँ पानी सर टपकता था वो ऊपर से, तो सर नीचे पानी गिरता था, उसको ठीक करने के लिए मैं छत पर जैसे ही चढ़ा, पानी ठीक कर कर आ गया, तो सर वहाँ पर बिजली की तारें जो लगी हुई थी वहाँ पर सीढ़ियाँ, मतलब मैं उतर आया नीचे लेंटर पर पहुँचा तो मैंने नीचे को सीढ़ी देने लगा तो पीछे से मतलब तार ने खींच लिया। ये हमने कई बार गए सर उनके पास, पर उन्होंने हमारी एक नहीं सुनी, हमें धक्के मार के बाहर निकाल दिया। पर एक भी प्रशासन, ना ही मतलब कमेटी वाले ने, ना ही बिजली बोर्ड वाले ने और ना ही मतलब डीसी ऑफिस वाले, वो सुदेश कुमार मोक्टा ने एक नहीं सुनी सर हमारी। उसकी वजह से सारी मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। आप चले जाओ नहीं तो आपको मैं अंदर कर दूंगा, आप बार बार यहाँ आ रहे हो, मुझे डिस्टर्ब कर रहे हो, आपको मैं अंदर जेल में कर दूंगा, इतनी धमकी दे दी सर। हम तो सर बिल्कुल इतना इतना वो हो गए थे कि हम जाएं तो जाएं, जाएं कहाँ। मेरे साथ अन्याय हुआ है सर, अन्याय हुआ है और मुझे न्याय चाहिए, बस मैं यही आप।
तो कहीं ना कहीं प्रशासन की लापरवाही की वजह से इस खिलाड़ी को अब भविष्य में यानी कि आने वाले दिनों में पछताना पड़ेगा और कहीं ना कहीं लापरवाही जरूर यहाँ सामने आई है। ज्यादा अपडेट के साथ हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता मनोज धीमान। मनोज, लापरवाही का जो खामियाजा है अब इस युवा खिलाड़ी को ताउम्र भुगतना पड़ेगा।
जी अमन, देखिए जिस तरह से तस्वीरें बयां कर रही हैं और कितनी बड़ी लापरवाही जो है वो प्रशासन की तरफ से और विभाग की तरफ से यहाँ देखने को मिली है। हालांकि इस युवक ने कई बार विभाग को भी बताया था और प्रशासन को भी बताया था कि इसकी रेहड़ी के ऊपर पानी गिरता है, उसको हटाया जाए, वहां ना लगाने दिया जाए, पानी की रोकथाम की जाए, लेकिन उसके बावजूद प्रशासन ने इनकी कोई बात नहीं सुनी।
जी।
हालांकि जो है वो रेंट भी इनसे जो है वो मंथली लिया जाता था, हर हर कागजात जो, जो बातें जो रिपोर्ट होती है वो पूरी पूरी ये पेश करते थे। उसके बावजूद भी इस युवक ने परेशान होकर के वो खुद ही पानी बंद करने का जो है वो निर्णय लिया और जैसे ही वो छत पे पानी को रोक की रोकथाम के लिए गया और हाईटेंशन तारों की चपेट में आने के बाद जो है इसकी टांग की जो जो हालत आपने देखी है किस तरह से हो चुकी है, ये सारी जो है हाईटेंशन तारों की चपेट में आने से हुई है।
जी बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं अमन जो है इसमें लगता है कि प्रशासन जो है वो लापरवाह है और हिमाचल की भोली भाली जनता के साथ जो है वो सरासर प्रशासन भी खिलवाड़ करता नजर आया है।
जी बिल्कुल मनोज, यहाँ आरोप भी लगाए गए हैं कि डीसी साहब ने हमें धमकियां भी दी, हम जब उनको उनके पास जाते थे गुहार लगाने के लिए तो वहां उन्होंने हमें धमकियां दी।
हालांकि जी अमन, देखिए जिस तरह से ये पीड़ित युवक बयां कर रहा है, हालांकि ये जो कैमरे के सामने इसने बोला है, साथ ही ये क्रिकेट का इंटरनेशनल अंडर 16 भी खेल चुका है, वहीं दूसरी ओर अंडर 19 की ये तैयारी कर रहा था। और।